हेलो एब्रीवन एम अलका वेलकम टो आलका लर्निंग होम यह एक यूटकेजी मैथ टेस्ट पेपर है और यह पेपर आपके बच्चों को एक रांग के लिए प्रिपार करने में हेल्प करेगा इसे कुछ नमबर दिया गया है बच्चों को इसका नमबर नेम लिखना है मतलब इसका स्पेलिंग लिखना है यहां पर कुछ नमबर दिया गया है जिसे बच्चों को काउंट करके बीफोर नमबर लिखना है ऐसे ही मैंने 3 question बनाए हूँ बच्चों को इसका before number लिखना है then question number 3 what comes after बच्चों को इसका after number लिखना है जैसे कि 63, 64, 65, 66 then 67 ऐसे मैंने 3 question दी हूँ बच्चों को यह count करके next number मतलब after number लिखना है then between में भी question आता है between number में what counts between 75, 76 then 78, 79 यहां पर blanks दिया गया है between में 75, 76 यहां पर 77 होगा यहां पर मैंने 3 question दी हूँ 93, 94, 96, 97 यहां पर 95 लिखना है 50, 51, 52, 53 then 54 then question number 5 युकेजी में ऐसे आरेंस करने में भी बच्चों को question बच्चे के लिए question आता है exam में जैसे कि आरेंस नंबर from smallest to weakest बच्चों को यहां पर smallest number बच्चों को रेकोगनाईज करना है मैंने मेरा पहले वीडियो में बोली हूँ just case है बच्चों को smallest number and biggest number recognize करना है यहां पर जब भी बच्चों recognize करेगा तो first 10 place का number देखेगा यहां पर 6667 दिया गया है यहां पर बच्चों को 1 place का number देखना है 587 तो 5 is the smallest number यहां पर 65 लिखना है देन इसको टिक करना है क्योंकि यह number हमने already लिख चुके हैं यह 3 numbers में हमें smallest number दिखना है so 68, 67, 66 then 67 is the smallest number then 68 then 76 सेमी मैंने और एक question दी हूं जैसे कि 77, 48, 83, 92 so 48 is the smallest number next number is 77 then 83 then 92 next number are the numbers from biggest to smallest यहां पर कुछ numbers दिया गया है जैसे बच्चों को biggest to smallest लिखना है so biggest number को देखने के लिए 10th place का number देखना है 10th place में सब number 7 में 6 ही है so 1th place की number देखना है 9, 6, 7, 8 so 6 is the smallest number so 66 is the smallest number बच्चों को यहां पर biggest number देखना है so biggest number is 9 so 69 is the biggest number इसको टीक करना है then 68 then 67 then 66 एसे ही मैंने 2 questions यहां पर दी हूं 17, 71, 86, 56 so the biggest number is 86 then 71 then 56 then 70 एसे ही बच्चों को आरेंज करके लिखना है then question number 7 next question fill in the blanks यह जो blanks दिया गया है बच्चों को blanks को fill up करना है skip count करके यहां पर बच्चों को देखना है कितना skip count करना है 6 दिया गया है 8 दिया गया है so difference between 6 and 8 is 6, 7 then 8 so यहां पर next number होगा 8, 9, 10 10 हो गया then 11 skip करके यहां पर 12 लिखना है यहां पर 13 skip करके 14 है so next पर 3 दिया गया है 6 दिया गया है so the difference देखना है बच्चों को 3 to 6, 3, 4, 5, then 6, then 7, 8 यहां पर 9 लिखना है then 10, 11, 12 लिखना है 13, 14, 15 यहां पर 5, then 10 दिया गया है 5, 6, 7, 8, 9, then 10 अपर 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 skip करना है then 5, 10, 15, next number होगा 16, 17, 18, 19, 20, so 20, 21, 22, 23, 24, 25 बच्चों को इसे लाइन ड्राव करके या फिंगर में काउंट करके next number लिखना है then next question is question number 8, complete the patterns, यहां पर कुछ पैटन्स दिया गया है जो बच्चों को complete करना है यहां पर circle दिया गया है, then triangle, then square, circle, triangle, next is square यहां पर एक जो pattern दिया गया है, next pattern होगा पहले नीचे, then right को, then off, then left, then next होगा, down, then double triangle, circle, double triangle, double circle, then double triangle, then यहां पर circle, मतलब increase होके जा रहा है, तो three circle होगा, पहले लोग वान था, then two होगया, then three होगया, बच्चों को यह दियान से देखना है, यहां पर क्या बनाना है, okay then question number 9, count and add, बच्चों को, UKG में addition and subtraction आता है, तो इससे picture दिया जाता है, और बच्चों को count करके add करना होता है इससे कि, one, two, three, four, five, number is five, then one, two, three, four, यहां पर four लिखना है, तो total count करके, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, the number is nine next, ऐसे ही, UKG में addition बच्चों को दिया जाता है, numbers में, बच्चों को line draw करके addition करना होता है, यहां पर seven दिया गया है, one, two, three, four, five, six, seven, then and down number is one, two, three, so बच्चों को total count करना है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten so the answer is ten, ऐसे ही यहां पर line draw करके बच्चों को count करके लिखना है, then question number ten, next number count and subtract, यहां पर बच्चों को बच्चों को दिया गया है, जो बच्चों को count करना है, and subtract करना है, यहां पर one, two, three, four, five, six बच्चों को दिया गया है, one, two, three, इसमें three बच्चों को subtract करना है, so three बच्चों को cross करना है, one, two, then three, so rest one, two, three, यहां पर number लिखना है, one, two, three, four, five, six, six लिखना है, then three, then हमने three बच्चों को अगर cross कर देंगे, तो rest is one, two, three, so number is three, then ऐसे भी number में भी subtraction या addition दिया जाता है, जैसे eight दिया गया है, eight minus four, बच्चों को eight line लिखना है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, and four cross करना है, subtraction मतलब cross करना है, one, two, three, four, so the number is four, यहां पर और एक question दिया गया है, nine minus three, then addition में भी, एसे question आता है, five plus three, तो बच्चों को five line draw करना पड़ता है, four, five, then three, तो total count करना होता है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, यहां पर answer होगा eight, सेम एसे ही यह six plus two को भी addition करना है, then next number, question number 11, एसे ही एक question आता है, जो बच्चों को fill up करना होता है, यह question 10s once का है, जैसे कि six 10s is equal to, यहां पर लिखना है, seven 10s plus two 1s, seven 10s, okay, 60, then two 1s, was 72, then one 10, five 1s, one 10, five 1s, is 15, eight 10s plus zero 1, so 80, okay, तो UKC में time भी बढ़ाया जाता है, ऐसे कि clock दिया जाएगा, इस टाइप का भी question आ सकता है, तो बच्चों को time recognize करना ज़रूरी होता है, यहां पर एक clock का picture दिया गया है, this is the hour hand and this is the minute hand, तो बच्चों को time देखना है, what is the time, so eight के पास अगर hour hand होता है, और 12 के पास minute hand होता है, the time is eight o'clock, so UKC की annual exam में, second time exam होता है, is type का question आता है, आप बच्चों को is type का question पेपा कर सकते हैं, मैंने यह जो question पेपा क्या है, is type का question पेपा करके, मुच्छों को दे सकते हैं आई ओप इस वीडियो विल भी हेलफुल फर यू अगर हेलफुल लगा तो प्लीज लाइक करें कमन करें शेयर करें अगर चैनल में नई हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें यहाँ पे गुड़े बाइ बाइ टेके